गुड इवनिंग साथियों, लौकी खाने से क्या हेल्थ बेनिफिट मिलेंगे इस वीडियो में बताने वाला हूँ। सारी जानकारी साइंटिफिक रहने वाली है। इसके अंदर क्या क्या Nutrition होता है और शरीर पे कैसे असर आते हैं लौकी खाने का। इसको हम लोग bottle gourd और घिया भी बोलते हैं और भी दूसरे नाम से बोला जा सकता है रीजन के हिसाब से। अब सबसे पहले अगर Nutrition वाइज देखा जाए तो इसके अंदर ना कैलोरी बहुत कम होती है। कितनी कैलोरी होती है अगर लौकी के हंड्रेड ग्राम में देखा जाए तो सिर्फ फिफ्टीन कैलोरी है। कहने का मतलब है कि इसके अंदर कैलोरी बहुत कम है, शुगर बहुत कम है, कार्ब बहुत कम है, तो वजन कम करने के लिए अच्छी रहेगी, मोटापा नहीं हो और शुगर के जो पेशेंट हैं उनके लिए भी अच्छी रहेगी। मतलब ये सब्जी खाने से शुगर शरीर में बढ़ेगी नहीं तेज़ी से, डायबिटीज को कंट्रोल करने में मदद मिलेगी। इसमें प्रोटीन की बात करें तो बहुत ही कम है, ऐसा कह सकते हैं कि ना के बराबर है, सौ ग्राम में आधे ग्राम से भी कम है और फैट भी बिल्कुल ही नहीं है, ना के बराबर ऐसा कह सकते हैं। सौ ग्राम में पॉइंट टू ग्राम या पॉइंट वन ग्राम होता है जो कि इनसिग्निफिकेंट है और कोलेस्ट्रॉल भी जीरो है। तो ऐसे लोग जिनका फैट बढ़ा रहता है, लिपिड प्रोफाइल गड़बड़ है, ऐसे लोग जो दिल के रोगी हैं, जिनके अंदर स्टंट डला हुआ है, बाईपास हुआ है, हार्ट अटैक आया हुआ है या डॉक्टर ने बोला है कि आपका दिल कमज़ोर है, उन लोगों के लिए बड़ी अच्छी सब्जी रहती है लौकी, उनको ज़रूर खाना चाहिए। इससे होता क्या है कि एक तो इसके अंदर फैट नहीं है, कोलेस्ट्रॉल नहीं है, दूसरा इसके अंदर ऐसी चीज़ें हैं जो कोलेस्ट्रॉल, ट्राइग्लिसराइड बेकार वाले फैट को कम करती है, ऐसा साइंस ने प्रूव किया है। तो दिल के पेशेंट जो होते हैं उनको ज़रूर खाना चाहिए। कार्ब की बात करें तो वो भी कोई ज़्यादा नहीं है, काफ़ी कम एक तरीके से देखा जाए तो। और इसके अंदर होता है fiber, सौ ग्राम में दो ग्राम के आसपास होता है। होता क्या है, जो लौकी है ना उसका ज़्यादातर हिस्सा पानी का होता है, 95% पानी का होता है और बाकी का जो पोर्शन होता है उसमें थोड़ा सा कार्ब और थोड़ी सी बाकी चीज़ें थोड़ी थोड़ी मात्रा में होती है। तो इसके अंदर fiber होता है, सौ ग्राम में दो ग्राम। अब fiber होने की वजह से कई तरह के फायदे आते हैं। ये जो डायबिटीज में फ़ायदा करती है fiber की वजह से करती है। ये डाइजेशन के लिए अच्छी रहती है, हल्की रहती है या कब्ज के लिए ठीक रहती है, गैस एसिडिटी के लिए ठीक रहती है। ऐसे पेशेंट जो पाइल फिशर के पेशेंट रहते हैं उन मरीजों में क्यों ठीक रहती है, क्योंकि ये इसके अंदर ये fiber होता है तो आसानी से पच जाती है। fiber होने की वजह से आंत की हेल्थ अच्छी रहती है। आंत के जो बैक्टीरिया है वो fiber को खाते हैं और तमाम तरह के अच्छे काम वो करते हैं, अच्छे बैक्टीरिया। तो आंत के अंदर जो सूजन है, इन्फ्लेमेशन है, आंत का कैंसर, उसका भी रिस्क कम होता है और कब्ज की भी शिकायत नहीं होती। और लौकी के अंदर एक मैंने बताया कि पानी भी होता है, तो गर्मियों में स्पेशली आप खाओगे तो शरीर में हाइड्रेशन रहेगा, पानी की कमी नहीं होगी, शरीर को पानी भी चाहिए ताकत के लिए। तो हमने ये देख लिया कि एक तो आसानी से ये पच जाती है, पेट के लिए अच्छी होती है, शुगर के व्यक्तियों के लिए अच्छी होती है, ब्लड प्रेशर के व्यक्तियों के लिए अच्छी है, क्योंकि ये ब्लड प्रेशर भी कम करती है, क्योंकि इसके अंदर पोटेशियम होता है और सोडियम नहीं होता। और ऐसे ही लिपिड प्रोफाइल ठीक होता है, कोलेस्ट्रॉल ट्राइग्लिसराइड को कम करती है, तो दिल के रोगियों के लिए भी अच्छी है। इसके अंदर कैलोरी नहीं है, तो वजन कम करना चाहते हैं तो आप लौकी खाना स्टार्ट करें। इसके अंदर कैलोरी होती नहीं, fiber होने की वजह से पेट भरेगा और आपको वजन कम करने में ये मददगार रहेगी। थोड़ा इसके अंदर विटामिन भी होते हैं, मात्रा बहुत ज़्यादा नहीं होती, वैसे अगर नंबर में बोला जाए, जैसे विटामिन की बात करें तो विटामिन सी होता है एक, vitamin B one, B two, B three है, पेंटोथेनिक एसिड है, बी सिक्स और फोलेट होता है। कोई बहुत ज़्यादा सिग्निफिकेंट मात्रा में नहीं है। विटामिन सी जरूर थोड़ा सा एट पॉइंट फाइव मिलीग्राम है सौ ग्राम में, तो बहुत ज़्यादा मात्रा नहीं है। कहने का मतलब है कि थोड़े थोड़े सारे विटामिन होते हैं। और ऐसे ही इसमें minerals की बात करें तो मिनरल भी ऐसे calcium, iron, magnesium, phosphorus, potassium, sodium, zinc, copper, manganese और सेलेनियम। बताने लायक पोटेशियम था जो कि ज़्यादा मात्रा में है, एक सौ सत्तर मिलीग्राम है सौ ग्राम में, तो मैंने बता दिया कि वो ब्लड प्रेशर कम करने में मदद करता है। और इसके अंदर कई तरह के और भी एंटीऑक्सीडेंट होते हैं, पॉलीफिनॉलिक कंपाउंड, फ्लेवोनाइड्स और एंथोसाइनिन होता है जो एंटीऑक्सीडेंट जैसा काम करता है। एंटीऑक्सीडेंट होने की वजह से जो क्रोनिक बीमारियां होती हैं, गंभीर बीमारियां होती हैं, जो बीमारियां धीरे धीरे शरीर को लगती हैं, ख़त्म करती, कमज़ोर करती, उनसे बचाव होता है। तो एंटीऑक्सीडेंट की वजह से बाल भी सही रहते हैं, स्किन भी सही रहती है, जो दिमाग में भूलने की बीमारी है उसको भी रोकने में हेल्पफुल है, जो जॉइंट्स है, गठिया, अर्थराइटिस की समस्या है, या जो फैटी लीवर है, अगर किसी को फैटी लीवर है, लौकी खाएगा तो फैटी लीवर की समस्या कम हो सकती है, क्योंकि एक तो फैट नहीं है, दूसरा इसके अंदर एंटीऑक्सीडेंट है जो कि इन्फ्लेमेशन हो जाती है फैटी लीवर की वजह से, उसमें मददगार रहेगी। तो हमने ये देख लिया कि इसमें बहुत तरह के न्यूट्रिशियस चीज़ें होती है। बहुत ही अच्छी सब्जी है। ये सब्जी की बात कर रहा हूँ, वैसे लोग इसका जूस भी पीते हैं, जूस भी पियेंगे तो भी उसमें उसी तरह के ही बेनिफिट आएंगे। एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें कि कुछ कड़वी लौकी होती है, क्या होता है साइड इफेक्ट कई बार आ जाते हैं, उसका नुकसान भी होता है, स्पेशली गैस बनना, दस्त लग जाना, पेट में मरोड़, उल्टी होना, इस तरह की समस्या। कुछ लोगों को एलर्जी होती है तो लोग इसका नुकसान पूछते हैं। वैसे तो नुकसान कोई खास नहीं है, कुछ लोगों को ऐसा हो जाता है। ये पर्सनल सेंसिटिविटी भी रहती है, कई बार एलर्जी भी रहती है। और ऐसे लोग जिनकी इम्यूनिटी बहुत लो हो, तो स्पेशली अगर डॉक्टर ने मना कर दिया है, कई बार ऐसी कोई बहुत गंभीर बीमारी होती है कि कुछ सब्जियों के लिए या कुछ खाने के लिए मनाही होती है, तो हो सकता है तब मना किया जाए। वैसे नॉर्मली बड़े बुजुर्ग, महिलाएं, बच्चे, जवान सारे लोग खा सकते हैं। विटामिन, minerals, एंटीऑक्सीडेंट, fibre का ये अच्छा सोर्स है और पानी होता है, तो इसलिए ये बड़ी एक अच्छी सब्जी है, इसको खाना चाहिए अगर पॉसिबल हो सके तो। एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें कि सब्जी बनाते समय बहुत तेल मसाले का उपयोग ना करें या बहुत चीज़ें इसके अंदर ना डाल दें अलग से, नहीं तो कंपोजिशन इसका ख़राब हो जाएगा। वैसे ये सब्जी काफ़ी अच्छी होती है। Thank you.